Good morning students. I am teacher of Premchand Memorial Public School. My name is Kamini Sharma. I am your science teacher. In this video, I have explained you that how uh, you will get the questions in a annual examination and of science subject. बच्चा इस वीडियो में मैं आपको बता रही हूँ कि जो आप साइंस का आपका एनुअल एग्ज़ाम होगा उसमें क्वेश्चंस कैसे कैसे आएंगे, तो उससे रिलेटेड मैंने एक blue print दिया है। So listen the video carefully, ध्यान से सुनिएगा। सो, अगर आपको बच्चा एग्ज़ाम में अच्छे मार्क्स लेने हैं तो उसके लिए आपको सबसे पहले क्या करना होगा, अपना गोल सेट करना होगा। तो सबसे पहले आप अपना गोल सेट कीजिए। इवन हम टीचर्स भी अपना गोल सेट करते हैं कि हम अपने बच्चों का अच्छा रिजल्ट लाएं। अगर हमने गोल सेट किया होगा तो श्योर हमें क्या होगा, सक्सेस मिलेगी। तो आप अपना गोल सेट कीजिए, अपने आप को सेल्फ इम्प्रूव कीजिए। So trust yourself, you know more than you think you do. अपने आप पे विश्वास रखिए, आपको पता है अगर आपने किसी चीज़ को ठाना है तो श्योर आप उसको करेंगे। Now it's exam time, so good luck, wish. अब आपको पता है कि ये एग्ज़ाम्स आपके शुरू होने वाले हैं, तो उसके लिए good luck. Now let's start our blueprint कि how you will get the questions in exam. अब मैं आपको आपका blue print बता रही हूँ कि कैसे आपको क्वेश्चंस आएंगे एग्जाम्स में। See, this is the science blueprint of class 5th annual examination. In, uh, exam, you will get 10 MCQs and each MCQ is of 1 marks. आप एग्जाम में आपको 10 MCQs आएंगे और हर एक MCQ जो है वो 1 1 मार्क का होगा, तो टोटल MCQs हैं आपके 10। देन आपको फिलअप्स आएंगे, ए फिलअप्स जो आएंगे वो भी आपके 1 1 मार्क्स के होंगे और टोटल फिलअप्स आएंगे आपको 10। बट जो फिलअप्स आएंगे बच्चा उसमें आपको कोई भी ऑप्शन मीन्स आपको कोई भी क्लू बॉक्स या हेल्प बॉक्स नहीं दिया होगा। सो विदाउट क्लू बॉक्स और हेल्प बॉक्स आपको फिलअप्स एग्जाम में आएंगे। एंड then एंड एक और क्वेश्चन आपको आएगा, उसमें आपको सेंटेंसेस लिख के दिए होंगे और उसमें जो है इनकरेक्ट वर्ड्स को अंडरलाइन किया होगा, आपको वो इनकरेक्ट वर्ड्स को करेक्ट फॉर्म्स में लिखना है। और वो जो अंडरलाइन वर्ड्स का क्वेश्चन होगा वो आपको 5, उसके जो सब पार्ट्स होंगे वो 5 सब पार्ट्स होंगे और हर एक सब पार्ट कितने मार्क्स का होगा, 1 1 मार्क का होगा। देन एक क्वेश्चन जो आपको एग्जाम में आएगा वो आएगा ट्रू फॉल्स के फॉर्म में। ट्रू फॉल्स के फॉर्म में आपको 5 क्वेश्चंस आएंगे और हर एक क्वेश्चन कितने कितने मार्क्स का होगा, 1 1 मार्क्स का होगा। Then matchups you will get, आपको मैचअप्स आएंगे। मैचअप्स में जो है नो डाउट दो कॉलम्स बने होंगे, ए कॉलम होगा, बी कॉलम होगा। तो जो ऑप्शन का एग्जैक्ट करेक्ट आंसर होगा आपको उसके साथ मैच करके उसका आंसर लिखना है। बट बच्चा मैचअप्स में आप एक काम कीजिएगा, कि लाइंस मत बनाइएगा, जो भी आपको ऑप्शन या क्वेश्चन में पूछा है ए कॉलम में उसको लिखकर उसके फ्रंट में ही उसका आंसर लिखिएगा। तो इस तरह से आप मैचअप्स को लिखिएगा। तो जो मैचअप्स हैं वो भी टोटल आपको कितने मार्क्स के आएंगे, 5 मार्क्स के आएंगे। Then 10 question and is of definition, 10 sub parts आपको आएंगे डेफिनेशन के और हर एक डेफिनेशन कितने कितने मार्क्स की होगी, 1 1 मार्क्स की होगी। इन केस बच्चा अगर डेफिनेशन में कोई ऐसी टर्म आ रही है जिसकी एग्जाम्पल भी बनती है तो प्लीज़ बच्चा उसके साथ उसकी एग्जाम्पल भी श्योर लिखिएगा। लाइक जैसे सपोज कीजिए मैं आपको, अ, एग्जाम्पल देती हूँ फोर्स के कंसेप्ट की कि अगर क्वेश्चन आ गया डिफाइन फोर्स, अब आपको पता है फोर्स क्या होता है, अ पुल और पुश ऑफ एन ऑब्जेक्ट। किसी भी चीज़ को अगर हम पुल करते हैं या पुश करते हैं तो उस टाइम हम क्या करते हैं, फोर्स लगाते हैं। तो अब आप उस फोर्स के कंसेप्ट को अपनी डेली लाइफ के साथ भी रिलेट कर कर एग्जाम्पल लिख सकते हैं। तो कुछ टर्म्स अगर ऐसे एग्ज़ाम में आती है जिसमें आपको लगता है कि उसकी एग्जाम्पल भी लिख सकते हैं तो श्योर उसकी एग्जाम्पल भी लिखिएगा। Then एक क्वेश्चन आपको जो एग्ज़ाम में आएगा वो है who am आई, मतलब इसमें आपको कुछ सेंटेंसेस दे दिए जाएंगे, उन सेंटेंसेस को आपको डिटरमिन करना है, आपको जानना है कि उसमें एग्जैक्टली जो है मैं किसके बारे में पूछ रही हूँ और उससे रिलेटेड आपको समझकर उसका आंसर लिखना है। और ये भी जो आपको क्वेश्चन है who am आई, ये लगभग ये भी 5 मार्क्स का ही आएगा और हर एक पार्ट जो है 1 1 मार्क का होगा। Then बच्चे दो क्वेश्चंस आपको आएंगे डायग्राम्स के, इसमें आपको चॉइस होगी, 4 टू 5 ऑप्शंस होंगी, उनमें से आपको कोई भी दो डायग्राम्स बनाने हैं और हर एक डायग्राम जो है 2.5 मार्क्स का होगा, तो टोटल इसकी वेटेज है 5 मार्क्स की। Then बच्चा आपको कुछ शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स आएंगे, जो शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स है वो मेनली कितने मार्क्स के होंगे, 1 1 मार्क्स के होंगे और टोटल शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स आएंगे 5 मार्क्स के, जिसको आपको एग्जैक्टली अच्छे से लिखना है। एंड then कुछ लॉन्ग क्वेश्चन आंसर्स भी आएंगे, वो जो लॉन्ग क्वेश्चन आंसर्स हैं वो मेनली कितने आएंगे आपको, 5 आएंगे और हर एक long question answers 3 3 marks का होगा, तो टोटल 15 मार्क्स के लॉन्ग क्वेश्चन आंसर्स होंगे। तो बच्चे इस तरह से आपको, अ, एग्ज़ाम में क्वेश्चंस आएंगे। सो मैं फिर से आपको कुछ गाइडलाइंस बता रही हूँ कि जो डायग्राम है वो आपको पेंसिल से बनाना है क्वेश्चन, अ, आंसर शीट में और उसको एग्जैक्टली पेंसिल से ही लेबलिंग करनी है, पेन से आप नहीं बनाएंगे, अदरवाइज़ आपके मार्क्स जो हैं वो डिडक्ट होंगे। मैचअप्स में जो है सामने सामने आप करके लिखिएगा, लाइंस मत बनाइएगा। फिलअप्स में आपको किसी भी तरह का कोई क्लू बॉक्स या हेल्प बॉक्स नहीं मिलेगा, प्रॉपरली आप चैप्टर को रीड कीजिएगा और जो डेफिनेशंस हैं अगर इन केस उसमें कुछ एग्जाम्पल्स बनती हैं तो श्योर उनके साथ एग्जाम्पल्स लिखिएगा। तो इस तरह से बच्चा जो ओवरऑल पेपर है हमारा 70 मार्क्स का होगा। And.
MCQs you will get of 10 marks. Fill ups and correct the underlined words you will get 10 plus 5 15 marks. True false 5 marks. Matchups 5 marks. Define 10 marks. Who am I 5 marks. Diagrams 5 marks. Short question answers 5 marks and long question answers are 15 marks. So the total weightage of the paper is 70 marks. I hope so video is clear to all. Please student, if you have any query then send it on a WhatsApp group. Thank you. Have a nice day.